नमस्कार, NewsClick के खोज खबर कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। नफरत और हिंसा फैलाने के दौर में प्रेम, सौहार्द की लहर भी बहुत तेजी से बड़ी हो रही है। इसकी मिसाल भारत के एक बेहद खूबसूरत राज्य, जिसे अंग्रेजी में गॉड्स ओन कंट्री, ईश्वर का अपना देश, यानी केरल में देखने को मिली। केरल के अलपूजा जिले में एक मस्जिद में एक हिंदू जोड़े की शादी करवाई गई। चेरावाली की जुमा मस्जिद में मंडप बनाया गया। मंत्रोच्चार के बीच अंजू अशोकन और सारथ शशिधरन की शादी हुई। शादी के बाद दोनों समुदायों ने मिलकर खाना खाया। पुजारी और इमाम आसपास बगल में बैठे खाना खा रहे थे और ये जो फोटो है ये खूब सराही गई, तमाम जगहों पर इसे शेयर किया गया। मस्जिद का जो गेट है उसे भी हिंदू रीति के हिसाब से सजाया गया और शादी के मुहूर्त होने पर मुस्लिम महिलाएं ही दूल्हा और दुल्हन को मंडप तक लेकर आईं। इसके पीछे की कहानी दरअसल जो हमारा भारत है, असली भारत, रियल इंडिया, उसकी कहानी है। अंजू के पिता यानी दुल्हन के पिता दो साल पहले गुजर गए थे और अंजू की माँ बिंदु, उन्हें बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था। उन्होंने स्थानीय मस्जिद में जाकर मदद की, संपर्क किया, उन्होंने मदद मांगी और मस्जिद कमेटी ने मीटिंग कर कर, बैठक करके शादी का सारा खर्चा उठाने का फैसला लिया। जिस तरह से शादी हुई ये हम सबके सामने है। जिस तरह से हिंदू और मुसलमान बिना धर्म को आड़े लाए दो जोड़ों को एक साथ बैठाया, साथ में आगे बढ़ने का हौसला दिया, यह मिसाल सबके सामने पेश हुई। यही है हमारा हिंदुस्तान जिस पर हमें फख्र रहा है, हमारी साझा संस्कृति। अगर साफ बात करें तो राहत इंदौरी साहब के जो लफ्ज़ हैं वो इसे कुछ इस तरह से बयां करते हैं। सबका खून शामिल है यहाँ की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। वहीं दूसरी तरफ देखिए कैसा जहर उगला जा रहा है। नफरत और गालियों भरी भाषा है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की। ये उसकी आधिकारिक भाषा बन गई है। भाजपा के पश्चिम बंगाल के अध्यक्ष दिलीप घोष तो लगता है होड़ लगा रहे हैं कि उनका पिछला वाला बयान ज़्यादा जहरीला था, ज़्यादा बेवकूफ़ी और नफरत वाला था, या आगे जो बोलेंगे उसमें कंपटीशन है। अभी कुछ ही दिन पहले उन्होंने बोला कि उत्तर प्रदेश और Assam में जो उनकी सरकारें हैं उन्होंने नागरिकता संशोधन कानून के विरोध करने वालों को कुत्ते की तरह मारा। इसके बाद तोहफे के तौर पर उन्हें दोबारा पश्चिम बंगाल का भाजपा का अध्यक्ष चुन लिया गया। चुनने के बाद फिर वो ऐलान करते हैं कि पूरे देश में NRC लागू होगा। पता नहीं प्रधानमंत्री सुन पा रहे हैं कि नहीं कि उनके जो अध्यक्ष हैं वो पश्चिम बंगाल के, वो NRC के बारे में दावे कर रहे हैं। इसके साथ ही जो घोषणा करते हैं वो ध्यान से सुनने लायक है। वह कहते हैं कि 50 लाख मुसलमान घुसपैठियों की पहचान करके उन्हें देश से बाहर ढकेल दिया जाएगा। ये जो नफरत की राजनीति वो करना चाह रहे हैं, जिसके सरगना वहां पर कम से कम सीधे-सीधे गृह मंत्री Amit Shah हैं, क्योंकि सबसे पहले NRC लागू करने के बारे में उन्होंने ही पश्चिम बंगाल से बात शुरू की थी। ये सिलसिला जो चल रहा है, इसमें एक राज्य दूसरे राज्य से होड़ करता हुआ दिखाई दे रहा है। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के जो विधायक हैं भाजपा के, निश्चित तौर पे रघुराज सिंह, उन्होंने कहा कि विरोध करने वालों को वह जिंदा गाड़ देंगे। शब्द सुनिए यहां पर उस नेता की, वो कह रहे हैं कि विरोध करने वालों को जिंदा गाड़ दिया जाएगा। गाजियाबाद में लोनी से जो भाजपा के विधायक हैं नंद किशोर गुर्जर, उन्होंने सरेआम एक बैठक में विरोध करने वालों को धमकी दी और उन्होंने कहा कि चमड़ी खींच लेंगे विरोध करने वालों की। यह है भाजपा की भाषा। ध्यान दीजिए, ऊपर से लेकर नीचे तक हर जगह वही हिंसा, वही नफरत, वही बर्बरता। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सीधे-सीधे बोलते हैं कि वह बदला की कार्रवाई करेंगे, जनता से बदला लेंगे, और लेना उन्होंने शुरू भी किया। वहीं कोई कुत्तों की तरह मारने की बात करता है, कोई जिंदा गाड़ देने की। इतने संस्कारवान नेताओं को कीड़े मकोड़े की तरह पूरे देश भर में बेलगाम छोड़ने का श्रेय सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी, उसके नेताओं को जाता है, और जो उसकी नाभि नाल का रिश्ता जिनके साथ है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस, उनको जाता है। संघ की पाठशाला में ज्ञान हासिल करने वाले हों या फिर इस राजनीति के साथ खड़े लोग, उनके ज्ञान चक्षु जबरदस्त हैं। नीति आयोग के सदस्य, जेएनयू के चांसलर वीके सारस्वत ने कश्मीर में इंटरनेट बंदी पर कहा कि वहां क्या फर्क पड़ता है, इंटरनेट से वहां सिर्फ लोग गंदी फिल्में देखने का काम करते थे। ऐसा लगता है कि चाहे वो सारस्वत हों या दिलीप घोष या कोई भी, उनके अंदर की जो हिंसा है, अंदर जो लजलजाता बजबजाता गंध है, वह सब सड़क पर सबके सामने वो परोस रहे हैं और इसी आधार पर वोटर को बांटने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा जहर उगलने वालों और इर्रेशनल बातें करने वालों की लिस्ट इतनी लंबी है कि इस पर कई प्रोग्राम्स वहां किए जा सकते हैं।
इस मुद्दे पर मेरी चिंता और मेरा सवाल बस मिस्टर प्राइम मिनिस्टर से है। वह बच्चों से परीक्षा पे चर्चा कर रहे हैं। क्या वे हमारे देश के बच्चों, हमारे भविष्य को इसी तरह की भाषा में सिखाना चाहते हैं? क्या यही उनकी भाषा है? जिस तरह गुंडे, मवाली, अपराधियों की भाषा भाजपा के नेता उनके नेतृत्व बोल रहे हैं, क्या वही ट्रेनिंग वे देश के बच्चों को भी दे रहे हैं? आखिर उनके ही नेतृत्व में भाजपा के तमाम नेता लगातार नफरत उगल रहे हैं। बच्चे हमारे देश का भविष्य हैं और नफरत भरे माहौल में वे क्या सीख रहे होंगे, इसकी चिंता हम सभी को होनी चाहिए, आपको भी और मुझे भी। मैं भाजपा और संघ द्वारा नफरत भरे संदेश सोशल मीडिया पर प्रचारित करने वाले अपने मीडिया के सहकर्मियों से बार-बार पूछती हूं कि क्या वे अपने बच्चों को भी इसी तरह से गालियां देना सिखाना चाहते हैं, इसी तरह से दंगाई बनाना चाहते हैं? शुक्र है अभी तक इसका जवाब कम से कम मुझे तो किसी ने हाँ में नहीं दिया, यानी कोई अपने बच्चे को इस तरह की भाषा में सिद्धस्थ नहीं करना चाहता। ये हिंसा फैलाने वाले बयानों पर अगर किसी की जवाबदेही होती है तो वह सिर्फ Mr. PM की है और उन्हें बच्चों के साथ परीक्षा पे चर्चा करने के बजाय अपने नेताओं के साथ गालियों की भाषा पे चर्चा करनी चाहिए। सोचना चाहिए कि जब इतनी नफरत उनके नेता बोल रहे हैं, जो उनके बगल में बैठते हैं, जिनके साथ वे जाते हैं, जिन्हें फेसबुक और सोशल मीडिया पे वो शेयर करते हैं, तब वे किस तरह से बच्चों को एक बेहतर भविष्य के बारे में कुछ भी बता सकते हैं या कुछ भी सिखा सकते हैं। दोस्तों, जिस समय हम और आप बात कर रहे हैं उस समय देश की सत्तर फीसदी आबादी यानी पचानवे करोड़ तीस लाख लोगों के पास कुल जितनी संपत्ति है उसका चार गुना अधिक देश के एक फीसदी अमीरों के पास है। यह ऑक्सफैम संस्था की ताज़ा रिपोर्ट है और यह रिपोर्ट भारत के जो असली विकास है उसकी कहानी कह रही है। वह बता रही है कि यह विकास किसके लिए हो रहा है और ख़ास तौर से पिछला जो एक दशक बीता है वहां पर विकास किस तरह से सिर्फ और सिर्फ एक सेक्शन, एक तबके को ज़्यादा अमीर करने के लिए पहुंचा है। हम रोज ही कहानियां देख रहे हैं, रोज ही स्टोरीज हमारे पास आ रही हैं कि भूख का ग्राफ देश में कितना बर्बर हो चुका है, किस तरह से लोगों को दो जून का खाना मिलना मुश्किल हो रहा है, महंगाई कहाँ पहुंच रही है।
ऐसे में जो गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है, उसमें हमारे और आपके सामने कई चुनौतियां हैं। इन चुनौतियों को हम कैसे देखते हैं बतौर नागरिक, यह ज़रूरी है। और साथ ही साथ देश की जो सरकार है वह देश को कहाँ ले जा रही है, इस पर भी हमारी पैनी निगाह ज़रूर बनी रहनी चाहिए। देश इकहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है और इसके लिए तमाम देशवासियों को बधाई। 26 जनवरी 1950 में देश भर में संविधान लागू हुआ था। आज इसी संविधान को बचाने के लिए जो लड़ाई चल रही है वह हर गली मोहल्ले तक पहुंची हुई है। संविधान संकट में है, लोकतंत्र संकट में है और इसे जिंदा रखने का बीड़ा हम औरतों ने उठा रखा है, हम युवाओं ने उठा रखा है, देश के हर नागरिक ने जो इस देश से बेइंतहा प्यार करता है उन तमाम नागरिकों ने उठा रखा है। और आपको भी अपने आसपास ऐसे नागरिक दिखाई दे रहे होंगे जो देश का झंडा लेकर, जनगण मन लेकर, तमाम और नारे लेकर गली मोहल्लों में जा रहे हैं। पूरे देश में फैल गया है शाहीन बाग। औरतों ने अपने आंचल को परचम बना लिया है। फिर चाहे वो दिल्ली का शाहीन बाग हो, खुरेजी हो, जाफराबाद हो, Lucknow हो, इलाहाबाद हो, पुणे, पटना, रांची, गोवा, बेंगलुरु, हैदराबाद, केरल, कहीं भी इस समय देश का कोई कोना ऐसा नहीं है जहां पर देश के नागरिक मशाल थामकर आगे नहीं चल रहे हैं। यह नया भारत है जिसने बहुतों के पेट में बल्ब डाल दिए हैं। आप देखेंगे वे लाख कोशिश कर रहे हैं कि ये जो आंदोलन चल रहा है, जो स्वतः स्फूर्त है, जो अलग-अलग रूपों में बाहर आ रहा है, जिसने क्रिएटिविटी का जबरदस्त उबाल पूरे देश में फैलाया है। अलग-अलग ढंग के गाने बन रहे हैं, पोस्टर बन रहे हैं, मजाक हो रहे हैं, कार्टून बन रहे हैं, फिल्में बन रही हैं, सब कुछ, चाहे देश के युवा हों, महिलाएं हों, नागरिक हों, कामकाजी लोग हों, सब लोग अपने अपने ढंग से इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। इन लोगों का जो ये जमावड़ा है जो लगातार बढ़ता जा रहा है, कहीं हजार की संख्या में, कहीं लाख की संख्या में, इन लोगों के खिलाफ आप पाएंगे कि बहुत ही सलीके से प्लांटेड स्टोरियां हो रही हैं। बहुत ही साजिशाना ढंग से इस तरह के वीडियो सामने लाए जा रहे हैं जिसमें यह बताने की कोशिश हो रही है कि 500 रुपये और बिरयानी पर औरतें सड़कों पर बैठी हुई हैं।
यह बताने की कोशिश हो रही है कि जो लोग बाहर हैं यह सिर्फ Congress की वजह से बाहर हैं या सिर्फ अर्बन नक्सल की वजह से बाहर हैं। यानी मोदी सरकार ने पहली बार यह माना कि इतने साल के शासन के बाद उनका जो कंट्रोल है देश पे वह बहुत कम हो गया। बाकी तमाम लोग जिन्हें वो अभी तक कंसिडर भी नहीं करते थे, जिनके बारे में वो बात भी नहीं करते थे, वे सारे लोग इतने ताकतवर हो गए हैं कि तमाम लोगों को बरगलाए जा रहे हैं। लेकिन आप पाएंगे कि जितने भी वीडियोस आए, चाहे वो व्हाट्सएप पे आए, फेसबुक पर आए, ट्विटर पर उनका प्रचार प्रसार किया जाए, दाल उनकी गल नहीं पा रही है। लोगों को अब बहुत बड़े पैमाने पर यह भरोसा हो चला है कि जो लोग सड़कों पर उतरे हैं वे भाजपा या बाकी पार्टियों की जो रैलियां होती हैं जिसमें लोग किराए की भीड़ कहा जाता है, ये किराए की भीड़ है, यह मानने वाले लोग इधर और उधर दोनों तरफ बहुत कम हैं। और इसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि महिलाएं लामबंद हैं। हर जगह महिलाएं आ रही हैं, Lucknow से लेकर शाहीन बाग तक, रांची से लेकर केरल तक, हर जगह आपको दिखाई देगा कि जो महिलाएं हैं वह बड़े पैमाने पर सामने आ रही हैं। रातों रात तमाम प्रतिकूल परिस्थितियों में सड़कों पर बैठी हुई हैं और किसी भी हद तक आगे बढ़ने को तैयार हैं। उनके जो मंसूबे हैं वे बहुत बुलंद हैं। इन मंसूबों से डर कर ही हम पाते हैं कि गृह मंत्री Amit Shah से लेकर योगी आदित्यनाथ और तमाम लोग अलग ढंग से अफवाह फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात, ये औरतें, ये पुरुष, ये भारतीय नागरिक जो सड़कों पर हैं इस समय, वे एक बहुत सीधा सा सवाल सरकार से पूछ रहे हैं कि यह देश किसका है? यह देश देश के नागरिकों का है और नागरिक इस देश पर अपना दावा छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि जो दुष्प्रचार चल रहा है इसके खिलाफ हम और आप एक सतर्क निगाह रखें, सच के साथ खड़े रहें। हमारा और आपका साथ बना रहेगा, यह संवाद जारी रहेगा। तब तक आपसे अपील है कि आप देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, न्यूज़ क्लिक, खोज खबर दूर दूर तक पहुंचाइए, ताकि सच पर जो हमला है इसके खिलाफ देश के नागरिक एकजुट रहें। शुक्रिया।